जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। आज हम लोग पढ़ेंगे घटना चक्र के बुक पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी और इसके अंतर्गत जैव विविधता टॉपिक। इससे पहले हमने दोस्तों जैव विविधता से संबंधित वीडियो बनाया हुआ है एक ठो, उसको देख लीजिएगा और उसी में कुछ छूटे हुए प्रश्न हैं उसी को आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। प्रश्न है कि जैव विविधता के नाश का कारण है। ऑप्शन ए कह रहा है कि जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी, बी कह रहा है कि पर्यावरणीय प्रदूषण, सी कह रहा है वनों का नाश और डी कह रहा है उपरोक्त सभी। तो जैव विविधता के नाश का कारण क्या है दोस्तों, तो यहाँ पर देखेंगे तो उपरोक्त सभी आ जाएगा, यानी वनों का नाश भी है, पर्यावरणीय प्रदूषण भी है और जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी भी है। ये तीनों वजह से देखें तो जैव विविधता का ह्रास हो रहा है, नाश हो रहा है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। जैव विविधता के नाश का प्रमुख कारण प्राकृतिक आवास का ह्रास होना, प्राकृतिक संसाधनों का अति दोहन, यानी प्राकृतिक संसाधन का अति से यानी ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग हो रहा है, उसका दोहन होने लगा है। विदेशी प्रजातियों का आक्रमण, यानी विदेशी प्रजाति जो होती हैं कुछ कुछ जीवों का वो आक्रमण कर रहे हैं, जैसे यहाँ के प्रजातियों को नुकसान हो रही है, विलुप्त होना। आगे कह रहा है कि वन क्षेत्रों एवं वनों की सघनता का कम होना, यानी वन धीरे धीरे कम हो रहे हैं और वनों का जो घनत्व है यानी घना जो जंगल है वो धीरे धीरे वो भी कम होता जा रहा है। इसके बाद देखिए दोस्तों तो औद्योगिकरण, यानी बहुत ज़्यादा उद्योग धंधे लगाए जा रहे हैं, जिससे कि वनों का धीरे धीरे नाश हो रहा है और जो उद्योग से अपशिष्ट निकलते हैं उससे भी देखें तो प्रदूषण बहुत ज़्यादा फैल रहा है, जिससे जीवों की जो है नष्ट होते जा रहे हैं और विविधताएँ जो होती है कम होती चली जा रही है। इसके बाद बोला अवैज्ञानिक तरीके से खनन के साथ ही अवैध शिकार और तस्करी, यानी अवैज्ञानिक यानी जो खनन वगैरह जो कार्य हो रहे हैं तो वहाँ देखो अवैध खनन चल रही है तो उसमें कोई वैज्ञानिक तरीका से खनन नहीं किया जा रहा है भविष्य के देखते हुए। और अवैध शिकार मतलब देखें तो जानवरों को मूल रूप से मारना प्रतिबंधित है, लेकिन क्या होता है कि फिर भी उनकी शिकार हो रही है। और इसके बाद देखें तो उसकी तस्करी हो रही है, जैसे कि आपको पता होगा हाथी दांत का तस्करी वगैरह होता है, सब मार मार के बेच देते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हो रही है इसके कारण जो है जैव विविधता का नुकसान हो रहा है और इस चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको प्रश्न को जब भी आएगा तो बनाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण बताना है। मुख्य कारण ऑप्शन ए कह रहा है कि आवासीय प्रदूषण, दूसरा कह रहा है विदेशी प्रजातियों का समावेश, सी कह रहा है अत्यधिक दोहन और डी कह रहा है कि प्राकृतिक आवासीय विनाश। तो जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण में अगर देखें दोस्तों तो ये आपका हो जाएगा प्राकृतिक आवासीय विनाश, यानी डी आंसर आपका जो सही हो जाएगा। क्योंकि आवासीय प्रदूषण, आवासीय प्रदूषण तो हो ही रहा है, विदेशी प्रजातियों का समावेश भी हो रहा है और अत्यधिक दोहन हो रहा है, लेकिन सबसे मुख्य जो अगर कारण जो है दोस्तों वो हो जाएगा प्राकृतिक आवासीय विनाश। यानी मेन है कि जो उसकी आवास स्थान है वो धीरे धीरे विनाश हो रहा है। विनाश किसके आधार पर? अत्यधिक दोहन के आधार पर भी हो रहा है, आवासीय प्रदूषण के आधार पर भी हो रहा है और विदेशी प्रजातियों के समावेश के आधार पर भी हो रहा है। यानी तीनों चीज़ इसके अंदर समाहित हो जाता है। अगर उपयुक्त यहाँ पर सभी रहता तो सभी आंसर होता है, लेकिन सबसे अगर विशिष्ट कारण में आपका डी बिल्कुल सही लग रहा है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं।
देखिए हम कह रहा है कि प्राकृतिक संसाधनों के दोहन तथा औद्योगिक उत्पादन एवं नगरीकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्राकृतिक वास का विनाश किया जा रहा है। यानी देखिए तो प्राकृतिक संसाधनों का अधिक दोहन हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग हो रहा है और औद्योगिक जो उत्पादन हो रही है यानी उद्योग धंधे से जो उत्पादन किया जा रहा है कोई भी मटेरियल, वो इसके साथ ही साथ देखिए दोस्तों तो नगरीकरण धीरे धीरे जो होता है गांव जो होता है फैलता जा रहा है शहर में, और शहर जो होता है और धीरे धीरे फैलता जा रहा है। तो गाँव फैलेगा दोस्तों तो क्या होगा कि जो जंगल है भाई एरिया तो सीमित है, जब पृथ्वी पर जगह एक सीमित है और गाँव बढ़ेगा तो क्या करेगा, जंगल को साफ करेगा। उसी प्रकार से जंग गाँव जो धीरे धीरे डेवलप होकर के शहर में कन्वर्ट होता चला जा रहा है और जो है जंगल जो है उसको साफ करके गांव बनाया जा रहा है। तो ये हो जाएगा नगरीकरण की प्रक्रिया। बढ़ावा देने के उद्देश्य से क्या हो रहा है, प्राकृतिक वास का विनाश किया जा रहा है, यानी प्राकृतिक वास जो होती है जीव जंतुओं का वो धीरे धीरे नष्ट होती जा रही है, कम होती जा रही है, जो जैव विविधता का ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि जैव विविधता के कम होने का मुख्य कारण। ऑप्शन ए कह रहा है कि आवासीय प्रदूषण होना, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश होना, अत्यधिक दोहन होना और आवासीय विनाश। तो ये भी देखिए तो यहाँ पर भी उपयुक्त सभी अगर आंसर आता तो सभी को मारते, लेकिन आपकी अगर देखें तो उपयुक्त कारण बताना है, यानी मुख्य कारण बताना है, तो यहाँ पर हो जाएगा कि आवासीय विनाश, यानी डी आंसर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन से भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है कि वैश्विक मापन, बी कह रहा है कि माने दूसरा कह रहा है कि आवास का विखंडन, तीसरा का विदेशी जाति का आक्रमण और चौथा कह रहा है कि शाकाहार को प्रोत्साहन। निम्नलिखित कूट का प्रयोग करते हुए आंसर को देना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो इसमें आंसर अगर देखें तो वैश्विक तापमान भी हो रही है, तो जो भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट का कारण बनता है वैश्विक तापमान, यानी जो तापमान में धीरे धीरे वृद्धि हो रही है। आवास का विखंडन, धीरे धीरे आवास का भी जो है उनकी विखंडन होती जा रही, कम होती जा रही है, आवास उनका विनाश होते जा रहा है। इसके बाद देखें तो विदेशी जाति का आक्रमण, यानी विदेशी प्रजातियां जो होती है, जिस पर टीडे का हमला हुआ था, ये सब क्या विदेशी जातियाँ हैं जो अफगानिस्तान साइड से चला था, तो ये सब जो है ये आक्रमण हो जा रही है, तो इससे भी क्या होता है कि जैव विविधता में दिक्कत होती है। तो तीनों मुख्य कारण देखने को मिल रहा है। इसके बाद शाकाहार को प्रोत्साहन देना, यानी कि शाकाहार को प्रोत्साहन देने से जैव विविधता के लिए कोई संकट की मामला नहीं है। तो एक, दो और तीन जो है आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा कि भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता वैश्विक तापमान, आवास के विखंडन एवं विदेशी जाति के आक्रमण से संकटपन्न स्थिति पहुंच सकती है, जबकि शाकाहार को प्रोत्साहन देना जैव विविधता के लिए संकट नहीं उत्पन्न करता है। यानी कोई भी शाकाहार यानी मांसाहारी से उसका आदमी शाकाहारी में कन्वर्ट हो रहा है, यानी शाकाहार को प्रोत्साहन दे रहे हैं, तो उससे क्या है, जैव विविधता का कोई संकट नहीं है। जाकि अगर देखें उसका आवास का विखंडन होना, वैश्विक तापमान होना, विदेशी जाति का आक्रमण होना, इससे जो है जैव विविधता में कठिनाइयाँ उत्पन्न होती है, संकट उत्पन्न होती है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से किसी प्रदेश की जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं? ऑप्शन ए कह रहा है दोस्तों, मतलब ए कह रहा है कि भूमंडलीय तापन, दूसरा कह रहा है कि प्राकृतिक वास का विखंडन, विदेशी प्रजातियों का आक्रमण और शाकाहार को प्रोत्साहन। यानी प्रश्न जो है रिपीटेड है, तो यहाँ पर अगर देखें तो शाकाहार को प्रोत्साहन छोड़ के एक दो तीन आपका आंसर सही होगा। और कूट को इस तरह से अगर मिलाएंगे दोस्तों तो एक दो तीन आपका आंसर जो है सी में दिख रहा है, तो सी आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए झारखंड psc में प्रश्न पूछा गया है, इनमें से कौन सा जैव विविधता के लिए बड़ा खतरा है? ऑप्शन ए कह रहा है कि भंकुर परितंत्र जैसे मैंग्रोव और नम भूमि, बी कह रहा है कि हिमालय में अगम्य आवास यानी हैबिटेट, सी कह रहा है प्राकृतिक आवासों और वनस्पतियों का विनाश तथा झूम खेती, और डी कह रहा है आरक्षित जीवमंडल बनाना। तो जीवमंडल में कौन से जीव विविधता के लिए बड़ा खतरा है? तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, क्योंकि प्राकृतिक आवासों और वनस्पति का विनाश तथा झूम खेती, यानी सटीक आंसर में अगर देखें तो बिल्कुल सी में सब आ जाते हैं और सी आंसर इसका राइट हो जाएगा। आइए व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि जलवायु परिवर्तन, औद्योगिक विकास एवं प्राकृतिक आवासों में कमी के चलते जो है जैव विविधता के सक्षम बड़ा खतरा उत्पन्न हो गया है। यानी कि इसके चलते देखें तो जैव विविधता के जो समक्ष जो है वो बड़ा खतरा उत्पन्न हो गया है कि औद्योगिक विकास हो रहा है, प्राकृतिक आवासों की कमी हो रहा है और देखिए तो जलवायु परिवर्तन हो रहा है। देश की पूर्वी यानी देश में अगर हम लोग देखें दोस्तों, अगर हम लोग भारत में तो पूर्वी जो क्षेत्र है मान लीजिए, तो ये पूर्वी क्षेत्र और उत्तरी पूर्वी हिस्सों में झूम की खेती प्रचलित है। यानी कि उत्तर पूर्वी अगर एरिया में अगर देखें तो जो झूम की खेती जो होता है, यानी पूर्वोत्तर भारत हम लोग कह सकते हैं, वो जो सेवन सिस्टर के नाम से जाना जाता है, तो उस एरिया में झूम की खेती प्रचलित है और जो कि खेती की एक अवैज्ञानिक तरीका है। और जो है कि झूम की खेती के फलस्वरूप क्या होता है कि बड़े पैमाने पर वनों का नाश होता है। क्या झूम की खेती में क्या किया जाता है कि जंगल को काट करके सफाई करके जरा देते हैं और जलाने के बाद वहाँ खेती करते हैं और जब तक उर्वरक रहती है भूमि, यानी एक दो साल खेती करते हैं फिर छोड़ देते हैं। तो सोचिए कि उस जंगल को साफ करके अगर खेती किया गया है तो कितना वनों को नुकसान हुआ होगा, उसको फिर आग भी लगा देते हैं। तो एक झूम की खेती एक समस्या है जो बड़े पैमाने पर वनों का जो होता है नाश होता है और भूमि की उर्वरक शक्ति भी कम हुई है इससे। तो इस तरह से देखिए तो आपका सी आंसर राइट हो जाएगा कि जैव विविधता के लिए बड़ा खतरा है झूम की खेती, वनस्पति का विनाश होना और प्राकृतिक आवास। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि यदि भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है किंतु पक्षियों की संख्या तेजी से घट रही है, क्योंकि? तो अब बताना है यहाँ पर दिया हुआ एक दो तीन चार और उसके बाद कूट दिया है उसको मिला के आंसर देना है। तो देखिए तो शिकारियों की संख्या में असाधारण वृद्धि हुई है, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों कि जो शिकारियों की संख्या में बहुत तेज़ी से वृद्धि हो गई है। पहले इसको समझिए, इसके बाद मारिएगा। दूसरा कह रहा है कि जैविक कीटनाशक तथा जैविक उर्वरक का बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। तीसरा कह रहा है कि पक्षियों के वास स्थान पर बड़े पैमाने पर कटौती हुई है। और चौथा कह रहा है कीटनाशक, रासायनिक उर्वरक तथा मच्छर भगाने वाले दवाइयों का बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर को चुनिए। कूट ए कहता है कि ए तथा दो सही है, बी कहता है कि दो तथा तीन सही है, सी ऑप्शन कह रहा है कि तीन तथा चार सही है, डी कह रहा है एक तथा चार सही है। तब बताना है कि जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है परंतु पक्षियों की संख्या में तेजी से घट रही है। अब एक दो तीन चार को पढ़िए और समझिए। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो जो आपका तीन और चार बिल्कुल सही आंसर बन रहा है। तीन में कहता है कि पक्षियों के वास स्थान पर बड़े पैमाने पर कटौती हुई है, यानी पक्षियों के अगर देखें तो उसकी जो वास स्थान है यानी कि जो जंगल है, पेड़ पौधे जो उनका निवास स्थान है वो बड़े पैमाने पर कटौती हुई है। और वहीं अगर देखा जाए दोस्तों तो चौथा अगर कीटनाशक रासायनिक उर्वरक जो होता है वो बहुत ज़्यादा प्रयोग हो रहा है तथा मच्छर भगाने वाले दवाइयों का बड़े पैमाने पर प्रयोग हो रहा है। इससे क्या हो रहा है कि जो पक्षियाँ हैं, जो कीट पतंगे हैं, उनकी भी संख्या में कमी आ रही है इस दवाइयों की वजह से और रासायनिक उर्वरक के प्रयोग से और उनके आवास में कमी से। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि भारत की आबादी में उत्तरोत्तर प्रगति हो रही है। जैसा कि आपको जानते होंगे कि भारत की आबादी जो है हमेशा परिवर्तनशील रहा है और वृद्धि हो रही है, क्योंकि 1921 की जनगणना के बाद उन्नीस सौ उनचास माने उन्नीस सौ सैंतालीस वाली जो जो बोलते हैं कि इक्यावन वाली जनगणना को अर्धविभाजक बोला जाता है, क्योंकि उसमें पाकिस्तान की बंटवारा हुआ था, जनसंख्या भारत का कम हुआ था। और एक बार इसे भारत देश में हुआ कि उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में जब जनसंख्या विभाजक वर्ग कहा जाता है, क्योंकि उस समय पहली बार जो है जनसंख्या घटी थी, बढ़ी नहीं थी, ऐसा महामारी था जैसे इस बार कोरोना महामारी आया है। तो इस तरह से बीस साल पहले नहीं सौ साल पहले की ये बात है उन्नीस सौ बीस इक्कीस की। तो उत्तरोत्तर प्रगति हो रही है, किंतु पक्षियों यानी बर्ड्स की संख्या में गिरावट का कारण है इनके वास स्थान में व्यापक तौर पर कटौती तथा कीटनाशक रसायनों का उर्वरकों एवं मच्छर भगाने वाले दवाइयों का अतिशय प्रयोग है। तो इसको ध्यान में रखिएगा कि जनसंख्या तो बढ़ रही है किंतु पक्षियों की संख्या में घट रही है। इसके कारण क्या है, उसके आवास स्थान में कटौती होना और मच्छरों की दवाइयों का अधिक प्रयोग होना, रसायनों का अधिक प्रयोग होना, इन सब चीज़ों के चलते है इनकी जो संख्या है वो घटती जा रही है। अगला प्रश्न है कि नीचे दो कथन दिए गए जिसमें से एक को कारण तथा दूसरे को, हमने एक को कथन दूसरे को कारण कहा जाता है। कथन और कारण को देखते हुए ध्यान में उत्तर देना है। ये सब चीज़ें आपको पता होगा क्योंकि ऑप्शन तो ये सब कॉमन है, पढ़ाने वाले स्टूडेंट को सबको पता होता है। तो कारण कहता है दोस्तों कि उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियां की प्रजाति सर्वाधिक संख्या में पाई जाती है। कारण का रहा है कि तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती है। नीचे दिए कूट का में से सही उत्तर को चयन कीजिए। तो दिए गए कूटों में से सही उत्तर को चयन करना है और उसी में आपको बताना है।
तो यहाँ पर अगर देखेंगे दोस्तों तो आपका सही में ए और ए तथा आर दोनों सही है और आर जो है कथन ए का सही व्याख्या करता है, क्योंकि बिल्कुल सही है। और आपको लग भी रहा होगा कि तितलियाँ अधिकतर देखिएगा तो ठंडे के दिनों में नहीं बल्कि गर्मी के दिनों में उगती हैं, और इसलिए उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियाँ की प्रजातियाँ सर्वाधिक पाई जाती है कि एग्जाम्पल के रूप में बता रहे हैं कि गर्म क्षेत्रों में ज़्यादा देखने को मिलती है और तितलियाँ कभी भी कम तापमान में नहीं रह सकती है। तो यहाँ पर देखें तो इसका आंसर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्लियर आपका हो जाएगा। तितलियाँ जो होती है अनियत तापी प्राणी है, यानी कि इसमें जो होता है अनियत तापी, कोई नियत तापमान नहीं होता है, इसलिए इनके रहने के लिए उष्ण एवं गर्म जलवायु वाला क्षेत्र जो है सर्वश्रेष्ठ स्थान माना जाता है। यानी उष्ण होना चाहिए और गर्म जलवायु वाला क्षेत्र होना चाहिए। यही कारण है कि तितलियों के सर्वाधिक प्रजाति जो है उष्णकटिबंधीय देशों में पाई जाती है और तितलियाँ जो होते हैं अपने शरीर के तापमान को विनियमित करने में सक्षम नहीं होती है, यानी कि जो अपने तापमान को कम बेसी करने में, विनियमित करने में, परिवर्तन करने में सक्षम नहीं होती है। परिणाम स्वरूप इसके शरीर का तापमान जो है आसपास के तापमान के अनुसार बदलता रहता है। कुछ यानी बहुत कम तापमान होने की स्थिति में उड़ान नहीं भर सकती है, यानी तापमान अगर कम होगा तो तितलियाँ जो होती हैं उनके पंख जो होते हैं नमी की वजह से चिपक जाते हैं, उड़ान नहीं भर पाते हैं। इस चलते गर्म के क्षेत्रों में और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ही अधिकतर तितलियाँ की प्रजातियाँ पाई जाती है और तितली देखने को भी मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि जैव विविधता को अधिकतम संकट है, ये हो जाएगा प्राकृतिक निवास एवं वनस्पति के विनाश से। दूसरा कह रहा है दोस्तों कि अनुपयुक्त कृषि प्रक्रिया से, तीसरा कह रहा है कि जलवायु परिवर्तन से, और चौथा कह रहा है कि जल प्रदूषण से। तो यहाँ पर देखिए तो जैव विविधता का अत्यधिक संकट किससे है दोस्तों, तो उसके प्राकृतिक विनाश, यानी जो प्राकृतिक जो विनाश है, रहने का स्थान हो, उसके धीरे धीरे नष्ट होते जा रहे हैं, प्राकृतिक निवास का विनाश हो जा रहा है और वनस्पतियों की विनाश होता जा रहा है। प्राकृतिक आवास और विनाश दोनों समझिए, उनके रहने के लिए जो वनस्पतियाँ हैं वो धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही हैं। इस तरह से ये जो आपका है बिल्कुल सही आंसर है। चलिए व्याख्या को देखते हैं। उपयुक्त चारों कारक जैव विविधता को प्रभावित करते हैं। जैसे कि चारों कारक दिया हुआ था दोस्तों को उपयुक्त कृषि क्रियाओं से, जलवायु परिवर्तन से और जल प्रदूषण से। लेकिन अगर चारों ऑप्शन में अगर नहीं हो तो जो बेस्ट रहता है उसी को चुनना होता है। तो यहीं पर समझिएगा, तथापि प्राकृतिक निवास एवं वनस्पति के विनाश से जैव विविधता के अधिकतम संकट उत्पन्न होता है। इनके वैज्ञानिक अध्ययन भी इस बात की पुष्टि करते हैं कि प्राकृतिक निवास एवं वनस्पति के विनाश से बड़ी मात्रा में जैव विविधता का ह्रास होता है। यानी प्राकृतिक विनाश और जो, जो है दोस्तों इन्हें इनके रहने का निवास स्थान ये परिवर्तन हो रहा है, विलुप्त होते जा रहा है, इससे जो है जैव विविधता का ह्रास बहुत ज़्यादा होता है। क्योंकि इस स्थिति में जो है जैव विविधता यानी जीव जंतुओं एवं वनस्पति को अनुकूलन का भी अवसर नहीं मिलता है। यानी जैव विविधता में अगर देखें तो जीवों में इतना विविधता हो जाती है कि जीव जंतुओं के जो वनस्पति के अनुकूल अपने असर डालने का भी समय नहीं मिल पाता है। अन्य परिस्थितियों के अनुकूलन के कारण जो है जैव विविधता का ह्रास कम हो जाता है, अतः विकल्प जो है ये आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तराखंड में जैव विविधता के ह्रास का कारण नहीं है? यानी कि उत्तराखंड का प्रश्न है, इसी पता चल रहा है। ऑप्शन ए कह रहा है कि सड़कों का विस्तार होना। समझिएगा दोस्तों कि जैव विविधता का ह्रास का कारण नहीं है। कहाँ की बात हो रही है? उत्तराखंड में। ए कह रहा है कि सड़कों का विस्तार होना, बी कह रहा है कि नगरीकरण, सी कह रहा है बंजर भूमि का वनकीकरण और डी कह रहा है कृषि का विस्तार। तो इसको अच्छे से समझ गए होंगे प्रश्न को तो आप तुरंत मार दिए होंगे, क्योंकि सड़क का विस्तार होगा दोस्तों तो इससे क्या होगा कि जैव विविधता का ह्रास का कारण है, क्योंकि सड़क बनेंगे तो क्या क्या अगल बगल पेड़ पौधे कटेंगे। नगरीकरण होगा तो भी क्या होगा कि जंगलों को साफ होगा, धीरे धीरे पेड़ पौधे आवास को जगह काटा जाएगा, यानी कि जैव विविधता में ह्रास होगी। जबकि बंजर भूमि का वनकीकरण, यानी बंजर भूमि पर अगर वन लगाएंगे इसको तो जैव विविधता का ह्रास नहीं होगा, बल्कि जैव विविधता में सकारात्मक प्रभाव डालेगा और जैव विविधता के लिए एक अच्छा होगा। जबकि कृषि का विस्तार, कृषि का विस्तार भी ऐसे जो है इस हिसाब से भी गलत है, लेकिन ज़्यादातर हो जाएगा बंजर भूमि का वनकीकरण, यानी बंजर भूमि का अगर वनकीकरण होगा दोस्तों तो जैव विविधता में सकारात्मक प्रभाव देता है। जबकि कृषि का विस्तार में भी अगर देखें दोस्तों तो क्या कि कृषि का विस्तार करने के लिए आप जंगल को ही काटिएगा, काहे कि जगह सीमित है, तो आप उससे क्या होगा कि आपका वन भूमि जो है बढ़ाने के लिए वनों को काटेंगे और वन को भूमि में परिवर्तित कर देंगे। तो इस तरह से अगर देखें तो जैव विविधता की इससे भी हरासी होगी कृषि क्षेत्र में विस्तार से, जबकि बंजर भूमि के वनकीकरण से ऐसा नहीं होगा। तो आंसर यहाँ पर सी जो है राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं व्याख्या। बंजर भूमि का वनकीकरण जैव विविधता के विकास में सहायक है, यानी जैव विविधता के विकास के लिए सहायक है, न कि उसके लिए नुकसान है, न कि इस जैव विविधता में ह्रास होता है। इस कारण बंजर भूमि का वनकीकरण जैव विविधता का ह्रास का कारण नहीं, इसके विपरीत सड़कों का विस्तार, नगरीकरण और कृषि का विस्तार जैव विविधता का ह्रास के लिए उत्तरदायी कारकों में शामिल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिक तंत्र की जैव विविधता बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है, यानी जैव विविधता की बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है उसको चुनना है। ऑप्शन ए कह रहा है कि पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता, बी कह रहा है कि मध्य व्यवधान, और चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, सी ऑप्शन कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र की आयु, और डी कह रहा है कि पोषण स्तरों की कम संख्या।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो प्राकृतिक तंत्र की जैव विविधता में बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है, तो इसमें से एक हो जाएगा दोस्तों पोषण स्तरों की कम संख्या। पोषण स्तरों की कम संख्या से अगर देखें तो जैव विविधता की बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है। बाकी अगर देखें तो जैव विविधता बढ़ोतरी में क्या होगा, पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता बढ़ेगी तो इसको बढ़ोतरी होगी, मध्य व्यवधान होगा तो बढ़ोतरी होगी, पारिस्थितिक तंत्र की आयु में बढ़ोतरी। इस तरह से डी आपका आंसर सही होगा। व्याख्या को पढ़िए, क्लियर हो जाएगा। व्याख्या में कहा है कि पोषक स्तरों में कमी से एक विशेष वर्ग के जीवों की संख्या में वृद्धि होती है, जबकि जैव विविधता में कमी आती है। तो याद रखिएगा दोस्तों कि पोषक स्तर की अगर कमी होगी तो विशेष वर्ग के जीवों की संख्या में वृद्धि होगी, जबकि जैव विविधता में कमी होगी। मान लीजिए कोई भी चीज़ के पोषक स्तर अचानक से खत्म हो जाएगा तो खत्म होने के बाद जो उसका सेवन कर रहा है उसकी संख्या तो बढ़ जाएगी, लेकिन दूसरी चीज़ की संख्या घट जाएगी। वहीं जैव विविधता के बढ़ोतरी में पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता, उसकी आयु एवं मध्य व्यवधान में सहायक होते हैं। यही कारण है कि विकल्प जो है सी आपका सही है। तो इस तरह से सही उत्तर इसी होगा, अरे मतलब डी जो दिया है उत्तर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैव विविधता का संरक्षण, इससे संबंधित प्रश्नों को आप सॉल्व करेंगे। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है, यानी कैसे संरक्षण किया जाए, कौन सा ऐसा रणनीति बनाया जाए। ऑप्शन ए में कह रहा है कि जैवमंडल रिजर्व, बी कह रहा है वनस्पति उद्यान, सी कह रहा है कि राष्ट्रीय पार्क और डी कह रहा है जंगली जंतु अभयारण्य। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति में से आता है जैवमंडल रिजर्व। जैवमंडल अगर रिजर्व करिएगा दोस्तों तो उस एरिया का जितना पेड़ पौधे ये सब जो रिजर्व हो जाता है तो उस वन को ही रिजर्व कर दिया जाता है जैवमंडल रिजर्व में। तीसरे कहते हैं जंगली जंतु अभ्यारण्य भी सुरक्षित रहते हैं, वनस्पति उद्यान भी सुरक्षित रहते हैं, राष्ट्रीय पार्क वगैरह सब चीज़ उसमें इंक्लूड हो जाते हैं। तो इस तरह से ए जो आपका है बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में करें कि जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति जैवमंडल रिजर्व है। जैवमंडल रिजर्व की स्थापना का उद्देश्य प्राकृतिक एवं अर्ध प्राकृतिक भूमि पर, यानी प्राकृतिक हो गया और अर्ध प्राकृतिक भूमि जो होते हैं उस पर स्वस्थान यानी इन सीटू और जैव विविधता का संरक्षण करता है। स्वस्थान के माध्यम से जैव विविधता का संरक्षण करता है। ज्ञातव्य है कि जैव विविधता संरक्षण के स्वस्थानीय इन सीटू का बाह्य स्थान यानी होता है दोस्तों एक्स सीटू तकनीकी अपनाई जाती है। याद रखिए कि जैव विविधता के संरक्षण के लिए जो एक्स सीटू और बाह्य संरक्षण के लिए इन सीटू तकनीकी को अपनाया जाता है। बाह्य संरक्षण इन सीटू संरक्षण में जो होता है दोस्तों बहुत बड़े एरिया के माध्यम से इसको संरक्षण दिया जाता है। एक्स सीटू में क्या होता है, एक बंद एरिया में इसको संरक्षण दिया जाता है। तो इस तरह से है तो आप समझ गए होंगे कि जैवमंडल रिजर्व के माध्यम से हम जो है वो जैव विविधता के संरक्षण के लिए एक महत्वपूर्ण रणनीति के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थल वनस्पति संरक्षण हेतु स्वस्थानीय पद्धति नहीं है, यानी इन सीटू पद्धति नहीं है। ऑप्शन में कह रहा है कि जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र यानी बायोस्फीयर रिजर्व, बी कह रहा है कि वनस्पति उद्यान, सी कह रहा है राष्ट्रीय पार्क और डी कह रहा है कि वन्य प्राणी अभ्यारण्य। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो स्वस्थानीय पद्धति नहीं है, यानी इन सीटू जो होता है वो पद्धति नहीं है, तो ये हो जाएगा आपका जो ऑप्शन बी है वनस्पति उद्यान, ये पद्धति नहीं है। बाकी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व में आता है, इसका राष्ट्रीय पार्क जो हो गया, वन्य प्राणी अभ्यारण्य, ये सब जो बंद एरिया में है, यानी कह सकता है स्वस्थानीय के अंतर्गत जो है आते हैं, जबकि वनस्पति उद्यान जो होते हैं, वनस्पति उद्यान ये आपके इन सीटू के अंतर्गत नहीं आते हैं। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। वनस्पति जो होता है संरक्षण हेतु वनस्पतिक उद्यान यानी स्वस्थानीय यानी होता है इन सीटू पद्धति के अंतर्गत नहीं आता है, जबकि जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र, राष्ट्रीय पार्क और वन्य प्राणी अभ्यारण्य इसके अंतर्गत ही आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है। ऑप्शन ए कह रहा है कि इन सीटू संरक्षण द्वारा, बी कह रहा है एक्स सीटू संरक्षण के द्वारा, सी कह रहा है कि जीन पूल द्वारा और डी कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है, ये आपको पता होगा दोस्तों कि इन सीटू संरक्षण के द्वारा ही किया जाता है। यानी कोई भी राष्ट्रीय उद्यान में अनुवांशिक विविधता के जिसे है उसका संरक्षण कैसे किया जाएगा, तो इन सीटू पद्धति के द्वारा ही संरक्षण किया जाता है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। राष्ट्रीय उद्यानों तथा वन्यजीव अभ्यारण्यों में इन सीटू संरक्षण यानी होता है इन सीटू कंजर्वेशन द्वारा अनुवांशिक विविधता का रख रखाव किया जाता है। यानी जीवों में जो अनुवांशिक यानी जेनेटिक जो विविधता पाई जाती है दोस्तों, उसकी जो होती है रख रखाव किया जाता है। किसके माध्यम से? इन सीटू के माध्यम से। जब किसी वनस्पति या जीवों का संरक्षण यानी उसको संरक्षण करना मतलब उसको सुरक्षित रखना, बचा के रखना जनरेशन के लिए, उनके मूल प्राकृतिक आवास क्षेत्र में ही किया जाता है। यानी कि जहाँ पर उसकी मूल आवास है, रहने का आवास है, उसी में क्षेत्र में उसका किया जाता है, तो उसे ही इन सीटू संरक्षण कहते हैं। और उसे ही क्या कहा जाता है दोस्तों? इन सीटू संरक्षण कहते हैं। जबकि उन्हें कहीं दूसरे स्थान पर संरक्षित किया जाता है तो उसे एक्स सीटू संरक्षण कहा जाता है। दूसरे स्थान से तात्पर्य है दोस्तों कि कोई पौधा जो है आपका हिमालयन पौधा यानी हिमालय में जो उगता है, उत्तराखंड के एरिया में जो उगता है, तो जैसे मैंने शंकुधारी वन पढ़ते हैं वगैरह, तो उसको अगर ला करके अगर हम लगाते हैं या मध्य प्रदेश में, झारखंड में, बिहार में, तो उस क्या हो जाएगा आपका एक सीटू संरक्षण के अंतर्गत आएगा, यानी उसको ला करके उस वातावरण से दूसरे वातावरण में उसको एक संरक्षण के माध्यम से मान लीजिए शीशा में पैक करके चाहे उस तरह की जलवायु उसको दे करके आप उसको सुरक्षित रखते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि उसी पौधा को विलुप्त होती जा रही है, उसको उसी क्षेत्र में संरक्षण करेंगे, यानी कि उस क्षेत्र में उसको लगाएंगे जहाँ पर उसकी पहले से प्राकृतिक आवास है, वैसा माहौल है, वैसा अनुकूल है ताकि वह बढ़ सके आगे की ओर। कोई भी जीव जंतु की बात करें, पौधा की नहीं हो सकती, कोई भी जीव जंतु की बात करें तो उसी एरिया में किसी चीज़ को संरक्षण कर देना जिस एरिया में उसका प्राकृतिक आवास था, तो उसे कहा जाता है इन सीटू संरक्षण। और उसको बाहर ले जा करके जैसे दूसरे एरिया में दूसरे वातावरण में रख करके उसको संरक्षण करना हो जाता है एक्स सीटू संरक्षण। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन स्वशासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है? यानी स्वशासन दोस्तों यानी तो इन सीटू संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन ए कह रहा है कि जैवमंडल आगार, बी कह रहा है वनस्पति बाग, और सी कह रहा है राष्ट्रीय उद्यान, और डी कह रहा है पवित्र उपवन। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये होगा वनस्पति बाग। यानी इनमें से कौन सा स्वस्थानीय संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है, तो वनस्पति बाग जो होते हैं ये इसके उदाहरण नहीं है, यानी इन सीटू संरक्षण के अंतर्गत उदाहरण इसका नहीं है। बाकी जैवमंडल से करेंगे, राष्ट्रीय उद्यान भी करेंगे और पवित्र उपवन भी करेंगे। उपवन जैसे कि आप लोग क्या कहते हैं हिंदी में इसको कहते हैं, जिसको बाग बगीचा जो होता है उसको कहते हैं हम लोग उपवन, यानी पवित्र उपवन। चलिए तो यहाँ पर वनस्पति बाग इसके अंतर्गत नहीं आएंगे। बाकी जो आपका आंसर ए, सी और डी जो है आपका सही उदाहरण है, जबकि बी जो है सही उदाहरण नहीं है। व्याख्या में पढ़ेंगे क्लियर होगा। चलिए, जीवों का उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षण, यानी जीव जो है उसके प्राकृतिक आवास, जैसा उसका प्राकृतिक आवास उसी में संरक्षण जो है तो स्वशासन संरक्षण कहलाता है। जबकि जीन बैंक या तथा उत्तर संरक्षण केंद्र या वनस्पति उद्यान, चिड़ियाघर तथा एक्वेरियम आदि में संरक्षण जो होता है वो बाह्य संरक्षण कहलाता है। यानी कि किसी भी चीज़ों को, जीव जंतु को आप उसके प्राकृतिक आवास में संरक्षण न देकर के किसी एरिया में ला करके उसको संरक्षण दे रहे हैं, उसके अनुकूल वातावरण बना करके, तो उसे कहेंगे एक्स सीटू संरक्षण, और उसके अंतर्गत ये सब चीज़ें आती हैं। जबकि स्वस्थानीय संरक्षण में उसके प्राकृतिक आवास में ही संरक्षण देना। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से क्रायो बैंक तथा एक्स सीटू संरक्षण के लिए कौन सी गैस सामान्यतः प्रयोग होती है? ए में हो जाएगा नाइट्रोजन गैस, बी में हो जाएगा ऑक्सीजन गैस, सी में हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और डी में हो जाएगा मीथेन गैस। तो यहाँ देखिए क्रायो बैंक तथा एक्स सीटू संरक्षण की कौन सी गैस सामान्यतः प्रयोग नहीं होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा ए नाइट्रोजन।
तो इसमें थोड़ा ध्यान रखेगा, ये हो जाएगा कि जो क्रायो बैंक है चाहे एक सीटू संरक्षण के लिए जो गैस प्रयोग में किया जाता है वो होता है नाइट्रोजन गैस। आपको पता होगा कि प्राकृतिक में नाइट्रोजन गैस 78% पाया जाता है। यानी कि अगर देखें दोस्तों तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन गैस पाया जाता है और नाइट्रोजन गैस ही एक्स सीटू संरक्षण में प्रयोग किया जाता है, क्योंकि प्राकृतिक अनुसार ही सब कुछ को संरक्षण मिलना है। इसी चलते थोड़ा क्वेश्चन जो है वो समझने वाली है, समझिएगा तो आसानी से बन जाएगा। चलिए देखते हैं। एक सीटू संरक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा वनस्पति एवं जानवरों की विलुप्त प्राय प्रजातियों का संरक्षण करके उनकी प्राकृतिक आवास से पृथक किया जाता है। यानी कि देखिए तो एक सीटू के माध्यम से जो है किसी जीव जंतु पेड़ पौधे का संरक्षण किया जाता है और उस संरक्षण में देखिए दोस्तों तो प्राकृतिक आवास से ही पृथक करके उसको संरक्षण दिया जाता है। एक सीटू संरक्षण के तहत अगर देखें तो जीवित शुक्राणुओं, अंडों और भ्रूणों के नमूनों को अत्यंत कम तापमान पर द्रवित नाइट्रोजन में संरक्षित किया जाता है। इसमें जो छोटे-छोटे जीव जंतु उसके भ्रूण हैं, अंडे हैं, उसको नाइट्रोजन गैस से संरक्षण किया जाता है अत्यंत ही कम ताप पर, यानी कि एकदम कम ताप पर। मान लीजिए एक सीटू संरक्षण में क्या है दोस्तों, बार बार बता रहे हैं कि कोई भी जीव जंतु जो विलुप्त हो रहा है उसको ला करके मान लीजिए कि शीशे में पैक करके, चाहे किसी उसके अनुकूल वातावरण बना करके एक रूम में पैक करके, चाहे एक शीशा के घर हो गया उसमें बंद करके उसको संरक्षण दे रहे हैं, उसको उस हिसाब से वो हर चीज़ें मिल रही है जो उस प्रकृति में उसको चाहिए थी और उसी हिसाब से उसको संरक्षण करके उसको ग्रोथ करा रहे हैं। तो यही चीज़ें हैं एक्स सीटू संरक्षण। चलिए अगला प्रश्न है कि जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना करने में निहित है? ऑप्शन ए कह रहा है कि जीवमंडल रिजर्व, बी कह रहा है वनस्पति उद्यान, सी कह रहा है कि राष्ट्रीय उपवन और डी कह रहा है कि वन्य जीव अभ्यारण्य। तो जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति अगर देखा जाए तो ये हो जाएगा आपका जीवमंडल जो रिजर्व होता है वो हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही होगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र की स्थापना करने में निहित है। यानी कि जैव जैव विविधता में अगर देखें दोस्तों तो मनुष्य के परंपरागत जीवन और उसके संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो रणनीति माना जाता है वो जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र की स्थापना करने में थे। जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र की स्थापना करेंगे तो उस एरिया को रिजर्व हो जाता है। उससे क्या होता है कि उस एरिया में ना कोई जा सकता है ना बाहरी उसमें कोई हस्तक्षेप होता है। तो इस तरह से अगर देखें तो एक इसमें अच्छा संरक्षण दे मिल जाता है, यानी कि जीवों के जो परंपरागत जीवन शैली है उसको संरक्षण मिल जाएगा, एक अच्छा रणनीति है। इससे क्या होगा कि वन जीव संरक्षण सभी प्रकार के जो है उनको मिल सकेगा।
एक जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र में मानव की व्यवस्था का अभिन्न अंग होता है, यानी मानव व्यवस्था का अगर देखें तो एक अभिन्न अंग माना जाता है कि इस हिसाब से आप संरक्षण इसको दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र है। ऑप्शन ए हो जाएगा घास स्थल के, बी हो जाएगा कृषि उत्पादन के, सी हो जाएगा वायुमंडलीय संतुलन के और डी हो जाएगा आनुवांशिक भिन्नता के। तो जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र जो होता है दोस्तों, इसको अगर देखें तो आनुवांशिक भिन्नता से है, तो यहाँ पर इसका आंसर डी हो जाएगा। व्याख्या में कह रहा है कि जीवमंडल आरक्षित जो है परिरक्षण क्षेत्र आनुवांशिक विभिन्नता से संबंधित होते हैं तथा इसमें जीवों की आनुवंशिकता को बनाए रखने के लिए उन्हें संरक्षण प्रदान किया जाता है। यानी कि जो जीवों में आनुवंशिकता है, जो जेनेटिक्स एक दूसरे से दूसरे में ट्रांसफर होते हैं, उसी के संरक्षण देने के लिए ये प्रदान किया जाता है, ताकि जो है जीवों का एक जो श्रृंखला है वो बना रहे और विलुप्त न हो और उस एरिया में वो अपना सर्वाइव कर सके। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? ऑप्शन ए कह रहा है कि सागरीय प्रदूषण, बी कह रहा है कि सागरों की लवणता में वृद्धि, सी कह रहा है कि सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि और डी कह रहा है रोगों एवं महामारियों का फैलना। तो निम्न में से प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक अगर देखें दोस्तों तो सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि से है। तो यहाँ पर देखें तो सी आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा है कि प्रवाल विरंजन समुद्री तापमान और अम्लता में वृद्धि वैश्विक उष्मन सहित पर्यावरण दबाव के कारण होता है। यानी वैश्विक उष्मन यानी कि वैश्विक गर्मी की वजह से, यानी जितने विश्व में गर्मी को धीरे धीरे बढ़ रहा है उस तरह से वैश्विक जो गर्मी होगी उष्मन सहित पर्यावरण के दबाव के कारण ये होता है, जिससे क्या होता है कि सहजीवी शैवालों का मोचन और प्रवालों की मृत्यु दोनों घटित होते हैं। इससे क्या हो जाएगा कि जो प्रवाल हैं वो धीरे प्रवाल की जो प्रजातियां धीरे धीरे वो विलुप्त होती जा रही हैं और शैवालों की भी धीरे धीरे मृत्यु होते जा रहा है। तो इस तरह से देखें तो विरंजन यानी विरंजन मतलब उसमें भिन्नता देखने के लिए सबसे अधिक कारण जो है वो सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि के चलते हो रहा है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन प्रवाल विरंजन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? ऑप्शन ए कह रहा है कि प्रवाल शैवालों का खनन, बी कह रहा है कि प्रवाल रोगों का फैलना, सी कह रहा है कि सागरीय जल में अवसादों का जमाव और डी कह रहा है वैश्विक उष्मन। तो बहुत आसान है कि इसमें कैंसर हो जाएगा वैश्विक उष्मन, यानी कि तापमान के बढ़ने की वजह से प्रवाल विरंजन जो हो रहा है इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण माना जा रहा है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किन में प्रवाल भित्तियाँ हैं? ऑप्शन ए कह रहा है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, कच्छ की खाड़ी में, और तीसरा कह रहा है कि मन्नार की खाड़ी में, और डी कह रहा है कि सुंदरबन में। तो यहाँ पर देखिए तो नीचे कोट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। तो यहाँ पर समझ में आपको आ गया होगा, आप बहुत जल्दी बना लिए होंगे। तो ऑप्शन अंडमान निकोबार द्वीप समूह प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती है, कच्छ की घाटी में भी पाई जाती है, कच्छ की रण जिसको बोलते हैं, और मन्नार की खाड़ी में भी पाई जाती है। एक दो तीन जो है आपका सही होगा, जबकि सुंदरबन जो डेल्टा है, ये सुंदरबन डेल्टा आपको पता होगा कहाँ बनता है दोस्तों, तो ये डेल्टा में प्रवाल भित्तियाँ नहीं पाई जाती है। चलिए आगे देखते हैं व्याख्या में कि भारतीय सामुद्रिक विज्ञान संस्थान के अनुसार भारत में प्रवाल भित्तियाँ वाले चार प्रमुख क्षेत्र अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और लक्षद्वीप है। और यही क्षेत्रों में देखें तो याद हो गया होगा दोस्तों, जो आपका बहुत आसान है कि अंडमान निकोबार, इसके बाद कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और लक्षद्वीप। ऐसे दिमाग में आपको बैठ गया होगा कि कहाँ कहाँ एरिया है। और यहीं पर देखें तो प्रवाल भित्तियाँ के जो क्षेत्र हैं वो चिन्हित हैं चार जगह। अब जैव विविधता के उपयोग से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न का है कि जैव विविधता निम्नलिखित माध्यमों के द्वारा मानव अस्तित्व का आधार बनी हुई है। ये में कहता है कि मृदा निर्माण, दूसरा में कह रहा है कि मृदा अपरदन की रोकथाम, तीसरा में कह रहा है अपशिष्ट का पुनः चक्रण और चौथा कह रहा है कि सम्य परागण। यानी इसके आधार पर बताना है कि जैव विविधता के माध्यम द्वारा मानव अस्तित्व का आधार बनी हुई है। तो ऑप्शन में अगर देखें दोस्तों तो एक दो तीन चार, चारों ऑप्शन बिल्कुल है सही है कि मृदा के निर्माण के द्वारा, मृदा अपरदन की रोकथाम के द्वारा और अपशिष्ट का पुनःचक्रण के द्वारा और सम्यक परागण के द्वारा, इन सभी के माध्यम से जो है एक जो है जैव विविधता का जाए एक माध्यम जो है दोनों का बना हुआ रहेगा, यानी कि जो साइकिलिंग होगा वो दोनों का जुड़ा हुआ रहेगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। तो जैव विविधता जो होता है मृदा निर्माण, मृदा अपरदन की रोकथाम, अपशिष्टों का पुनःचक्रण और सम्यक परागण के द्वारा मानव अस्तित्व का आधार बनी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई यू सी एन से संबंधित रिपोर्ट से संबंधित प्रश्न होंगे और इस प्रश्नों को भी चलिए देखते हैं। बहुत लंबा प्रश्न है दोस्तों, फिर भी पढ़ दे रहा हूँ। चलिए देखते हैं। प्रश्न बोल रहा है कि प्रकृति और प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अनारक्षित संघ यानी International Union for Conservation of Nature and Natural Resources यानी आई यू सी एन तथा वन्य प्राणियों वनस्पति जीव वनस्पति जात की संकटतापन्न यानी स्पीसीज के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन यानी होता Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora यानी सी I T E S के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से सही है, यानी कि आई यू सी एन और सी I T E S, ये दोनों के विषय में पूछ रहा है कि कौन सा कथन जो है वो सही है। अब समझ में आ गया होगा प्रश्न। अब देखिए हम लोग पढ़ते हैं ऑप्शन, यानी एक दो तीन चार, और उसके बाद कूट दिया होगा जिसके माध्यम से बनाना होगा। ये कहता है कि आई यू सी एन संयुक्त राष्ट्र यानी यू एन ए का एक संघ है तथा सी I T E S यानी सिटीज सरकारों के बीच अंतर्राष्ट्रीय करार है। दूसरा कह रहा है कि आई यू सी एन प्राकृतिक पर्यावरण को बेहतर प्रबंधन के लिए विश्व भर में हजारों क्षेत्र परियोजनाएं चलाता है। और तीसरा कह रहा है कि सी टी यानी C I T I E S उन राज्यों पर वैध रूप से बाध्यकर है जो इसमें शामिल हुए हैं, लेकिन यह कन्वेंशन राष्ट्रीय विधियों का स्थान नहीं लेता है। नीचे कूट दिए गए हैं उसे चुनिए आप। चलिए अब कूट को देखिए। कूट कहता है केवल एक सही है, बी कहता है कि दो और तीन सही है, और सी कहता है एक तीन सही है, और डी कहता है एक दो तीन तीनों सही है। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो सही हो जाएगा केवल दो और तीन, यानी आई यू सी एन प्राकृतिक पर्यावरण के बेहतर प्रबंधन के लिए विश्व भर में हजारों क्षेत्र परियोजनाएं चलाता है, जबकि सी I T H उन राज्यों पर वैध रूप से बाध्यकर है जो इनमें से शामिल है, लेकिन इनमें कन्वेंशन राष्ट्रीय विधान जो है वो लागू नहीं होता है। तो इस तरह से देखें तो दो और तीन जो है आई यू सी एन और सी I T H के दोनों के संबंध में सही है। आगे बढ़ते हैं, ये भी क्वेश्चन लंबा है, चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। आई यू सी एन एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो प्राकृतिक संरक्षण एवं प्राकृतिक संसाधनों के सतत प्रयोग के क्षेत्र में कार्यरत है। यह संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है तथा इसे संयुक्त राष्ट्र महासभा में पर्यवेक्षक एवं आधिकारिक दर्जा प्राप्त है। यानी केवल एक असत्य है जबकि दो एवं तीन जो है वो सत्य हैं। चलिए अगला प्रश्न है और इसको देखिएगा, इसको भी अच्छे से समझिएगा। प्रश्न कहता है कि प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन अंतरराष्ट्रीय संरक्षण संघ यानी आई यू सी एन द्वारा प्रकाशित red data book में निम्नलिखित सूचियां सम्मिलित की जाती है। ऑप्शन ए कह रहा है कि रेड, बस एक समझिए क्वेश्चन कह रहा है कि आई यू सी एन जो होता है red data book जारी करता है, उसमें किस किसकी सूचियां जो होती है red data book में शामिल होती है, क्वेश्चन यही है। ऑप्शन ए मतलब ए कह रहा है कि जीव विविधता के प्रखर स्थलों यानी हॉट स्पॉट में विद्यमान स्थानिक पौधों और पशु पक्षियों की सूची। बी कह रहा है कि संकटग्रस्त पौधों और पशुओं की सूची। तीसरा कह रहा है कि विभिन्न देशों में प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण हेतु संरक्षित स्थलों की सूची। निम्न कूटों के आधार पर सही उत्तर को चुनिए। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो red data book क्या चीज़ जारी करता है, आप कूट के अनुसार से मिला लेंगे, केवल एक और दो, बी कह रहा है कि केवल दो, और सी कह रहा है कि दो और तीन, और डी कह रहा है कि केवल तीन। तो red data book जो होता है वो होता है संकटग्रस्त पौधों और पशु पक्षियों की सूची। तो याद रखिएगा संकटग्रस्त पौधों और पशु जातियों की सूची जारी करता है, यानी केवल जो आपका दो आंसर है वो सही होगा। व्याख्या देखिए, और red data book ध्यान में रखिएगा दोस्तों, बार बार प्रश्न पूछता है यहाँ से। प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ यानी आई यू सी एन द्वारा प्रकाशित red data book में विलुप्त के कगार पर खड़े संकटग्रस्त जो पौधे हैं और पशु जातियों की सूची को सम्मिलित किया जाता है। यानी कोई भी पशु पक्षी जो होंगे और कोई भी पौधे होंगे जो विलुप्त के कगार में है, उनकी जो है red data book जो है लिस्ट जारी करती है। तो और यही लिस्ट के आधार पर कहा जाता है कि जाति विलुप्त हो रही है, इसको संकटग्रस्त है, इसको जो संरक्षण देने की ज़रूरत है, इसी से पता चलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि red data book अथवा रेड लिस्ट संबंधित संगठन है, किससे संबंधित संगठन है? U T E S, B कह रहा है कि आई यू सी एन से, सी कह रहा है कि आई बी डब्ल्यू सी से और डी कह रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से। तो आपको पता होगा कि red data book कौन जारी करता है, रेड लिस्ट। तो हो जाएगा यहाँ पर बहुत आसान कि I U C N, I U C N यानी कि यहाँ पर देखिए दोस्तों आई यू सी एन यानी बी आंसर आपका सही हो जाएगा, यही red data book जारी करता है। अगला प्रश्न है कि red data book का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए हो जाएगा U S E P A, B कह रहा है आई यू सी एन, सी कह रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और डी कह रहा है कि आई जी बी पी के द्वारा। तो बहुत आसान है कि आई यू सी एन के द्वारा जारी किया जाता है red data book, B option सही हो जाएगा। व्याख्या देखिएगा तो देख सकते हैं दोस्तों, व्याख्या में कह रहे हैं कि red data book जो होता है प्रकाशन आई यू सी एन यानी International Union for Conservation of Nature द्वारा किया जाता है, यानी कि आई यू सी एन के द्वारा किया जाता है। इसकी स्थापना जो है वर्ष 1964 में की गई थी और इसके तहत उन प्रजातियों को रखा जाता है जिन पर विलुप्त होने का खतरा जो है मंडरा रहा है। याद रखा कि उन जातियों को चिन्हित किया जाता है जो प्रजाति धीरे धीरे विलुप्त होने के कगार पर है। अगला प्रश्न है कि विलुप्त होने वाली प्रजातियों को सूचीबद्ध होती है। ऑप्शन ए कह रहा है कि डेड स्टॉक बुक में, बी कहता है कि red data book में, सी कहता है लाइफ स्टॉक बुक में, डी कहता है उपयुक्त में से किसी में भी नहीं। तो विलुप्त होने की प्रजातियों को सूचीबद्ध होती है दोस्तों red data book में। यहाँ पर बी आपका जो है आंसर सही हो जाएगा, यानी विलुप्त होने वाली प्रजातियों को सूचीबद्ध red data book में होती है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि red data book का संबंध है। ऑप्शन ए कह रहा है कि जैव विविधता के बारे में तथ्यों से, बी कह रहा है कि विलुप्त के संकटग्रस्त जीव जंतुओं से, सी कह रहा है कि वृक्षारोपण से और डी कह रहा है कि तस्करों के द्वारा वन्य प्राणियों के अवैध शिकार से। तो बहुत आसान है कि red data book का संबंध जो रहा है विलुप्त के संकटग्रस्त जीव जंतुओं से। तो यहाँ पर आंसर आपका बी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, रिपीट होगा दोस्तों बार बार अभी प्रश्न, red data book में आंकड़े सम्मिलित हैं। ऑप्शन ए करा विदेशी प्रजातियों का, बी हो जाएगा विलुप्त प्रजातियों का, सी करा आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण प्रजातियों का और डी करा के सभी पौधों और जानवरों की प्रजातियों का। तो बहुत आसान, red data book का संबंध जो है दोस्तों किससे है, तो विलुप्त प्रजातियों से है, यानी कि बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राणी समूह संकटपन्न जातियों के संवर्ग के अंतर्गत आता है, यानी कि इसमें से जो सूची दिया हुआ है उसमें से कौन सा संकटग्रस्त सूची में शामिल है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। एक आ रहा है कि महान भारतीय सारंग, कस्तूरी मृग, लाल पंडा और एशियाई वन्य गधा। बी कह रहा है कि कश्मीरी महामृग, चीतल, नीलगाय एवं महान भारतीय सारंग। सी कह रहा है कि हिम तेंदुआ, अनूप मृग, शीशम बंदर और सारंग क्रेन। डी कह रहा है कि सिंहपूछी मैकॉक, नीलगाय और हनुमान लंगूर और चीतल। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो ये उस समय जो लिस्ट जारी हुआ तो उसमें कहा गया कि महान भारतीय सारंग यानी ए ऑप्शन जो है सही है, कस्तूरी मृग, लाल पंडा और एशियाई वन्य गधा, ये जो है आपका जातियाँ जो है संवर्ग जो है ये संकटपन्न जातियों के संवर्ग के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन ए जो आपका ये है ये सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि जून 2012 में IUCN के द्वारा वर्ष 2012 की संकटग्रस्त प्रजातियों की रेड डाटा सूची जारी की गई। इसमें से भारत में पाई जाने वाली पक्षियों की 15 प्रजातियों को अति संकटग्रस्त श्रेणी में शामिल किया गया। इन सूची में सोन चिड़ैया या महान भारतीय सारंग जिसको यानी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। इसके बाद देखें दोस्तों तो साइबेरियन सारस और स्लेटी टिटरी अति संकटग्रस्त श्रेणी में तथा कस्तूरी मृग एवं संकटग्रस्त श्रेणी में आई संकटग्रस्त श्रेणी में और एशियाई यानी कस्तूरी मृग को भी रखा गया है संकटग्रस्त प्रजाति में और एशियाई वन्य गधा ये भी संकटग्रस्त के नज़दीकी श्रेणी में है, जबकि लाल पांडा संकटग्रस्त श्रेणी में शामिल है। तो इस तरह से 2012 में जो लिस्ट जारी हुआ था उसको शामिल किया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय पक्षियों में कौन सा अत्यधिक संकटपन्न किस्म है? ऑप्शन ए कह रहा है कि गोल्डन ओरिओल, बी कह रहा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, सी कह रहा है कि इंडियन पेंटेल पिजियन और डी कह रहा है कि इंडियन सनबर्ड। तो आपको भी याद हो गया होगा कि भारतीय पक्षियों में जो है आपका ग्रेट इंडियन वेस्टर्न यानी जो है सारण, इसको ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ग्रेट इंडियन वेस्टर्न यानी भारतीय भारतीय सारंग इसको कहता है, महान भारतीय सारंग, सोन चिड़ैया जिसको कह सकते हैं, ये जो है आपका विलुप्त प्रजातियों की श्रेणी में शामिल है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि किसी भी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई है, यानी जो उसका प्राकृतिक आवास में वहाँ पर नहीं देखा गया है पिछले मान लीजिए पंद्रह वर्षों से, पच्चीस वर्षों से, चालीस वर्षों से, डी कह रहा है पचास वर्षों से। तो ये कहा जाता है दोस्तों कि कोई भी प्रजाति जो पचास वर्षों से नहीं अगर देखा गया है तो उसे विलुप्त माना जा सकता है, यानी कोई भी प्रजाति को विलुप्त माना जाता है जब वो पचास वर्षों से अपने प्राकृतिक आवास में नहीं दिखा है। डी आंसर राइट हो जाएगा। यहाँ पर कहा है कि प्रकृति संरक्षण हेतु अंतर्राष्ट्रीय संघ यानी है international union for conservation of nature की परिभाषा के अनुसार किसी भी प्रजाति को विलुप्त माना जाता है जब वो अपने प्राकृतिक आवास में पचास वर्ष से न देखी गई हो, यानी को अपने प्राकृतिक आवास जो है उसमें पचास वर्ष से पिछले से नहीं देखा गया हो तो उसे जो है संकटग्रस्त के रूप में घोषित किया जाता है, संकटग्रस्त प्रजाति के रूप में मान लिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ है वन्य प्राणी, दूसरी तरफ प्राकृतिक रूप से कहाँ पाए जाते हैं, तो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं उसको मिलान करना है। और देखिए यहाँ पर एक कह रहा है कि नीले मील पंथ वाली महासीर ये कावेरी नदी में, दूसरा कह रहा है कि इरावदी डॉल्फिन जो है चंबल नदी में, और तीसरा कह रहा है कि मोर चाम यानी रष्टी चीतीदार बिल्ली ये पूर्वी घाट में। उपयुक्त में से कौन से युग्म सही सम्मिलित है, तो यहाँ पर कूट के माध्यम से बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन में कह रहा है कि केवल एक और दो, बी ऑप्शन कह रहा है कि दो और तीन, और सी कह रहा है कि एक और तीन, और डी कह रहा है आपका दोस्तों कि एक दो और तीन। तो यहाँ पर इसका सही आंसर जो होगा एक और तीन हो जाएगा दोस्तों, यानी कि नीले नीलपंथ वाली महासीर जो है कावेरी नदी में, और जो होता है मोरचाम जो चींटीदार बिल्ली जो है वो पूर्वी घाट में। तो एक और तीन सही है। इसकी व्याख्या को देखिए समझ में आएगा। देखिए कावेरी नदी में महासीर मछली की दो प्रजातियां पाई जाती है, एक नीले मीन पंख वाली तथा एक हो जाएगा नारंगी मीन पंख वाली। तो दोनों को याद रखिएगा कि कौन कौन प्रजातियां पाई जाती है दोस्तों। एक होता है नीले मीन पंख वाली, दूसरा हो जाएगा नारंगी मीन पंख वाली। तथा मोरचाप चीतीदार बिल्ली भारत के अधिकांश भागों तथा श्रीलंका में प्राकृतिक रूप से पाई जाती है। इसे 2016 में आई यू सी एन की ने लाल सूची में शामिल किया गया। दूसरी ओर इरावदी डॉल्फिन एक समुद्री डॉल्फिन है जो बंगाल की खाड़ी में और उसमें गिरने वाली नदियों के मुहाने तथा दक्षिणी पूर्व एशियाई देशों के प्रमुख तटों पर प्राकृतिक रूप से पाई जाती है। इस तरह केवल जो कथन एक है और तीन जो है वो सत्य है।
उल्लेखनीय है कि वर्ष 2017 में Irrawaddy dolphin I U C N red list में संकटग्रस्त की श्रेणी में शामिल किया गया है इसे भी। अब देखिए दोस्तों, जैव विविधता के संकटपन्न जातियों से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं। ऑप्शन का रहा है दोस्तों कि कौन सी ड्रग गिद्धों की समष्टि में ह्रास के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन ए कह रहा है कि दोस्तों एस्पिरिन, बी कह रहा है क्लोरोक्यून, सी कह रहा है कि डाइक्लोफिनेक सोडियम और डी कह रहा है कि पेनिसिलिन। यानी कौन सी गिद्धों के समष्टि, यानी समष्टि मतलब होता है दोस्तों उसके विनाश के लिए, ह्रास के लिए उत्तरदायी है, यानी उसकी ज़िंदगी के ख़त्म करने के लिए, उसकी विलुप्त करने के लिए किसकी उत्तरदायी माना जाता है। तो आपको पता होगा कि डाइक्लोफिन जो है उस डाइक्लोफिनेक यानी दर्द निवारक दवा है, डाइक्लोफिनिक जिसको बोलते हैं सोडियम, ये जो है आपका बहुत ज़्यादा गिद्धों के लिए एक जो हो जा रहा है कि ड्रग्स के रूप में क्या कर रहे हैं कि दवा मतलब बोलना चाहिए कि इसकी बॉडी को पूरी फेफड़े को जला देने के काम में कर रहा है। तो इस तरह से देखें तो जो ये दवा है डाइक्लोफिनिक सोडियम, ये जो है गिद्धों के समष्टि यानी ह्रास के लिए, उसकी मृत्यु के लिए जिम्मेदार माना जा रहा है। तो आंसर सी राइट हो जाएगा। आइए व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहकर देखता हूँ कि डाइक्लोफिनेक सोडियम एक साधारण सी दर्द निवारक दवा है, यानी इसे खा करके अभी प्रतिबंधित दवा है, जो आदमी जो है इसको खा करके दर्द को दूर करता है, जिसका उपयोग जो है किसानों के द्वारा पशुओं के लिए दर्द निवारक के रूप में एवं बुखार के इलाज में किया जाता था। यानी कि यहाँ पर देखिए तो ये जो किसान होते थे अपने गाय बकरियों को इस सब के दर्द निवारण के रूप में प्रयोग करते हैं। दरअसल जब डाइक्लोफिनिक सोडियम के उपयोग के दौरान पशु मर जाता है और उसी मरे हुए पशु की मांस गिद्ध जो है एक बार भी खा लेता है। मान लीजिए कोई दवा दिए आप गाय को डाइक्लोफिनिक जो सोडियम है और गाय से आपका दर्द से मान लीजिए चाहे कुछ मृत्युवश जो होता है खाने के बाद जो है मर जाता है, भाई दर्द नहीं बर्दाश्त हुआ, चाहे कुछ दिन बाद ही मरता है, ठीक होने के बाद मर जाता है, कभी भी वो गाय मरता है, तो मरने के बाद देखिए अगर दोस्तों तो उस मरने के बाद उसको भाई सफाई कर्मी गिद्ध को क्या कहा जाता है, प्राकृतिक सफाई कर्मी कहा जाता है। तो गिद्ध जो होता है मांस को खाएगा ही, मरा हुआ जो गाय बैल बकरी जो फेंका जाएगा उसको, तो उसे अगर एक बार भी खा लेता है तो तीस दिन के भीतर उसकी मृत्यु हो जाती है। तो जो जो गिद्ध खा लेगा उसको जो है निश्चित रूप से मरना तय है एकदम। इस दवा के कुप्रभाव के अंदाजा इसे लगाया जा सकता है कि पिछले दस वर्षों के भीतर भारत, नेपाल और पाकिस्तान में साढ़े आठ करोड़ गिद्धों की मौत हो चुकी है। अब सोच लीजिए, एक दवा से देखिए, दवा किस किसको दिया गया, गाय को दिया गया, गाय बैल बकरी जो भी था उसको दिया गया, भैंस वगैरह को। वो दवा के खाने के बाद देखें तो उसकी मृत्यु हो जाती है, कभी भी मरा चाहे जैसे भी हो, अगर वो खाया हुआ दवा कोई गाय बकरी मर जाता है उसको जो है गिद्ध खा जाते हैं अगर मरे हुए गाय बकरी को, तो उस सोचिए कि दवा का इतना असर है कि बकरी तो गाय मर ही गया, लेकिन जो गिद्ध खाया वो भी तीस दिन के अंदर मर जाता है। वैसी स्थिति दस वर्षों में देखिए इस दवा की वजह से तो एक अनुमान लगाया गया कि साढ़े आठ करोड़ गिद्धों की मृत्यु हो चुकी है हमारे भारत, नेपाल और पाकिस्तान जो पड़ोसी देश हैं इसको मिला करके।
आगे बढ़ते हैं। भारत में गिद्धों की तेजी से घटती जनसंख्या का प्रमुख कारण है। ऑप्शन ए कह रहा है दोस्तों कि डाइक्लोफिनिक दवा का अत्यधिक प्रयोग, बी कह रहा है कि जानवरों की कम मृत्यु दर, सी कह रहा है कि जानवरों का अधिक मृत्यु दर और डी कह रहा है स्वच्छता। तो यहाँ पर साफ साफ दे रहा है दोस्तों कि भारत में गिद्धों की तेजी से घटती जनसंख्या का मुख्य कारण में डाइक्लोफिनिक दवा का अत्यधिक प्रयोग है, यानी पे ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला का है प्रश्न कि पशुओं को दवा सॉरी पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन ए कह रहा है कि आइसोब्रूफेन, बी कह रहा है कि एसिटामिनोफेन, सी कह रहा है कि एस्प्रिन और डी कह रहा है कि डाइक्लोफिनिक। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों डाइक्लोफिनिक, यहाँ पर डी आपका राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण है। विषाणु संक्रमण यानी वायरस संक्रमण यानी बैक्टीरिया संक्रमण यानी जीवाणु संक्रमण, सी कह रहा है कि जानवरों को दर्द निवारक दवा और डी कह रहा है जानवरों को एस्ट्रोजन इंजेक्शन देना। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो आपको बन गया होगा फट से कि जानवरों को जो दर्द निवारक दवा दिया जा रहा है डाइक्लोफिनिक, इसी के माध्यम से गिद्धों की मृत्यु हो रही है। तो यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कुछ वर्ष पहले तक गिद्ध भारतीय देहातों में आमतौर पर देखने यानी दिखाई देते थे, किंतु आजकल कभी कभार ही नजर आते हैं। इस स्थिति के लिए उत्तरदायी है। और गिद्ध वाला क्वेश्चन जो इतना चर्चित है, इतना चर्चित है, इतने बार एग्जाम में पूछा जाता है कि इसको कहना ही नहीं है, तो इसको थोड़ा ध्यान में रख सकते हैं। तो यहाँ पर पढ़ रहा है दोस्तों ऑप्शन कि नवीन प्रवेशी जातियों के द्वारा उनके नील स्थानों का नाश, यानी जो उसके नील स्थान है, जो उनका स्थल है रहने का, उसको नाश कर दिया जा रहा है। बी कह रहा है कि गो पशु मालिकों के द्वारा रुग्ण पशुओं के उपचार हेतु प्रयुक्त एक औषधि। सी कह रहा है कि उन्हें मिलाने मिलने वाले भोजन में आई कमी। डी कह रहा है कि उनमें हवा व्यापक तथा दीर्घस्थायी एवं घातक रोग। यहाँ पर सबसे देखिए तो ऑप्शन जो है आपका कारगर वो बी होगा कि गिद्धों के प्रचलित में अगर नज़र कम आ रहे हैं, प्रचलन में देखने को नहीं मिल रहे थे, कारण है कि गो पशु मालिकों के द्वारा रुग्ण पशुओं के उपचार हेतु प्रयुक्त एक औषधि के रूप में। तो यहाँ पर जो आपका बी आपका सही हो जाएगा। तो डाइक्लोफेनेक दर्द निवारक दवा है, लेकिन दोस्तों क्या होता है कि जो दूध निकालने के लिए लोग इसमें गाय लोगों को बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं और उससे क्या होता है कि दूध जो होती है गैया दे देती है, दूध तो निकाल लेते हैं गोलियाँ खिया खिया के, और उसी लेकिन जो बाद में भाई गाय मर जाएगी एक दिन, हर के उसका जीवन अवधि होता है पाँच साल दस साल बीस साल बाद कोई भी मर जाता है गैया, तो मान लें गैया मर जाने के बाद उसको तो कोई खाएगा ही, उसको भाई फेंक देते हैं लोग जाकर, लोग गाड़ते भी नहीं हैं, फेंक देंगे तो उससे क्या होगा, गिद्ध वगैरह उसको खाएंगे और वही गिद्ध खाने की वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। सबसे बड़ा कारण यही है कि इस दवा का सही उपयोग नहीं कर करके बस दूध के लिए उपयोग हुआ जा रहा था और यही चलते सरकार इसको प्रतिबंध भी कर दिया है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि मॉरिशस में एक वृक्ष प्रजाति प्रजनन में असफल रही। ये हो जाएगा फक्ता, बी हो जाएगा डोडो, सी हो जाएगा कंडोर और एक हो जाएगा अस्कुआ। तो यहाँ पर ऑप्शन है दोस्तों उस समय का उन्नीस सौ अंठानवे का ये प्रश्न है, तो ये हो जाएगा डोडो। डोडो जो है मॉरिशस में एक वृक्ष की प्रजाति है जो प्रजनन में असफल, प्रजनन कराया जा रहा था, जो अब सफल रही वो डोडो था। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। मॉरिशस में टम्बलाकोक, मॉरिशस में टम्बलाकोक जिसे डोडो वृक्ष के नाम से भी जाना जाता है, डोडो डोडो पक्षी के विलुप्त होने के कारण प्रजनन में असफल रहा, जिसकी वजह से यह भी लगभग विलुप्त हो रही है। तो यहाँ पर याद रखिए वृक्ष जो है दोस्तों ये डोडो पक्षी के विलुप्त होने के कारण है कि प्रजनन में असफल रहा। ये डोडो वृक्ष है कि वृक्ष है, दोनों में थोड़ा कन्फ्यूजन, कहीं कहीं वृक्ष लिखा कहीं कहीं वृक्ष लिखा। खैर ये प्रश्न बहुत पुराना है, नहीं पूछेगा, और पूछेगा भी तो उस हिसाब से अगर वृक्ष पूछेगा या बीज पूछेगा, अरे पक्षी पूछेगा तो उसको थोड़ा सा देख लेगा। लेकिन ऐसे हमको लग रहा है डोडो पक्षी ही होगा जो विलुप्त होने के कारण जो है वो प्रजनन में असफल रहा और इसकी वजह से यह भी एक लगभग विलुप्त हो रहा है। तो डोडो जो याद रखिएगा एक पक्षी है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड़यन वलगुल यानी है फ्लाइंग फोक्स निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए है दोस्तों चमगादड़, बी कह रहा है कि चील, सी कह रहा है ब्लॉक और डी कह रहा है गिद्ध। तो भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड़यन ब्लूग जो होता है दोस्तों यानी फ्लाइंग फॉक्स किसे कहा जाता है, तो आप लोग पता होंगे किसे चमगादड़ को कहा जाता है। बहुत आसान क्वेश्चन था, आप लोग मार लिए होंगे। बोला जाता है चमगादड़ जिस मुंह से खाता है उसी मुंह से हगता है और एक रेडिएशन के माध्यम से उड़ता है। इसको जो होती है आँख नहीं होती है, दिखाई नहीं देता है, तो एक रेडिएशन छोड़ता है जिससे वो टकरा करके वापस आता है तो उस एरिया से वह करता है। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा दोस्तों कि इंडियन फ्लाइंग फोक्स चमगादड़ की एक प्रजाति है। इंडियन फ्लाइंग फोक्स जो होते हैं एक चमगादड़ की एक प्रजाति है जो बांग्लादेश, चीन, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका में पाई जाती है और इसे ग्रेटर इंडियन फ्रूट बैट कहा जाता है। इसे कहा जाता है ग्रेटर इंडियन फ्रूट बैट कहा जाता है के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ खास नहीं था इसमें क्योंकि आप लोग जानते होंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों कि ड्यूंगेंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पर है क्या है? ऑप्शन ए कह रहा है कि उभयचर है, बी कह रहा है कि बोनी फिश है, सी कह रहा है कि शार्क है, डी कह रहा है कि स्तनधारी मेमेल है। तो ड्यूंगोंग जो है दोस्तों ये जो है आपका स्तनधारी मेमेल है, यहाँ पर ये डी हो जाएगा जो विलुप्त के कगार पर है।
क्या कह रहा है कि ड्यूगोंग जो है एक विशाल समुद्री स्तनधारी यानी the large marine mammal है जो विलोपन के कगार पर है, यानी धीरे धीरे विलुप्त होने के कगार पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों थोड़ा लंबा प्रश्न है कि भारत में पाए जाने वाले स्तनधारी ड्यूगोंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है। यानी ड्यूगोंग के संबंध में पूछा जा रहा है कि कौन से सही है। यहाँ पर ए कह रहा है कि यह एक शाकाहारी समुद्री जानवर है। बी कह रहा है यानी दूसरा कह रहा है कि यह भारत के पूरे समुद्र तट के आसपास पाया जाता है। और तीसरा कह रहा है कि इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक के अधीन विधिक संरक्षण दिया जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। यहाँ पर ऑप्शन कह रहा है कि ए और दो, बी कह रहा है कि केवल दो, तीन कह रहा है कि एक और तीन, और डी कह रहा है कि केवल तीन। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो एक और तीन जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। व्याख्या में अगर देखते हैं तो आइए देखते हैं। ड्यूगोंग एक समुद्री स्तनधारी है तथा यह जो है एक शाकाहारी स्तन, स्तनधारी है और घास खाने की इनकी आदत के कारण इन्हें समुद्री गाय यानी सी काउ भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा कि ये घास खाने के कारण इसे सी काउ यानी समुद्री गाय भी कहा जाता है। ड्यूगोंग को वनस्पति संरक्षण अधिनियम यानी सॉरी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक के अधीन विविध संरक्षण प्रदान किया गया है। यानी कि इसे देखिए दोस्तों तो उन्नीस सौ बहत्तर की जो अनुसूची जारी की वन्य जीव संरक्षण अधिनियम यानी वाइल्ड लाइफ जो फॉरेस्ट जारी किया गया था उसके अनुसार कारक अनुसूची एक के अधीन इसे भी विविध संरक्षण यानी इसे भी संरक्षण देने की बात कही गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बलुई और लवणीय क्षेत्र एक भारतीय पशु जाति का प्राकृतिक आवास है। उस क्षेत्र में उस पक्षी के कोई परभक्षी नहीं है, किंतु आवास ध्वंस होने के कारण उसका अस्तित्व खतरे में है। यह पशु निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? यह हो जाएगा भारतीय वन भैंसा, बी कह रहा है कि भारतीय वन्य गधा, और सी कह रहा है कि भारतीय वन्य सुअर, और डी कह रहा है कि भारत गजेल यानी कुरंग। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों भारतीय वन गधा, यानी कि आंसर इसका बी सही हो जाएगा कि बलुई और लवणीय क्षेत्र के एक भारतीय पशु जाति के प्राकृतिक आवास है, जिसे उस पशु को देखें तो धीरे धीरे माने पशु के कोई भी परभक्षी नहीं है, किंतु आवास ध्वस्त होने के कारण माने उसका कोई भी भक्षण करने वाला नहीं है, लेकिन उसका आवास ही ध्वस्त हो जा रहा है, जिसके कारण वह अस्तित्व के खतरे में है। तो जगह भारतीय वन गधा जो है यानी जो वन गधा होता है वो धीरे धीरे विलुप्त के कगार में। आइए व्याख्या को देखते हैं। कच्छ का रण जो है भारतीय वन गधों का प्राकृतिक आवास माना जाता है। याद रखिएगा कच्छ का रण जो है भारतीय वन्य जो है यानी कच्छ का रण जो गुजरात वाला एरिया जब पता होगा दोस्तों, भारतीय वन गधे का प्राकृतिक आवास है और इस क्षेत्र में जो है इसका कोई परभक्षी नहीं है, यानी इसका भरण परभक्षी उसके ऊपर नहीं है, किंतु आवास क्षेत्र के सीमित होने के कारण जो है इसका अस्तित्व जो है खतरे में है। यानी कि जीव को कोई मार के खा नहीं रहा है, चाहे कोई दूसरी जीव इसे खा के ख़त्म नहीं कर रहा है, लेकिन इसका अगर मूल्य कारण क्या हो रहा है कि इसका रहने का आवास ही विलुप्त हो जा रहा है, यानी कि रहने का जैसे इसका अनुकूल वातावरण जो चाहिए था, इसका आवास जो चाहिए था, प्राकृतिक आवास, वही विलुप्त हो रहा है, जिसके कारण इसकी जो संख्या में कमी आ रही है, विलुप्त होने के कगार पर होने लगा है। चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रोसोपिस, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा नामक पादप प्रायः क्यों समाचार पत्रों में उल्लेखित होता है? ऑप्शन ए का रहा है, पढ़ लिए होंगे नाम तो, तो प्रोसोफिस जूलीफ्लोरा, प्रोसोफिस जूलीफेरा पौधा के बारे में पूछा जा रहा है कि समाचार पत्रों में क्यों उल्लेखित रहता है। चलिए ऑप्शन अब पढ़िए। ऑप्शन का रहा है कि इसके सार का व्यापक रूप से प्रसाधन सामग्रियों में उपयोग होता है। बी कह रहा है कि जिस क्षेत्र में उगता है वहाँ की जैव विविधता को कम करने लगता है। सी कह रहा है कि इसके सार का उपयोग कीटनाशकों के संरक्षण में किया जाता है। डी कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो पौधा है दोस्तों प्रोसोफिस जूलीफेरा, इसके विषय में अगर देखें तो बी सही हो जाएगा कि जिस क्षेत्र में उगता है वहाँ की जैव विविधता को कम करने लगता है, इसी चलते यह देखें तो समाचार पत्रों में उल्लेखित रहता है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। प्रोसोफिस जूलीफेरा मूलतः मैक्सिको, दक्षिण अमेरिका एवं कैरेबियन क्षेत्र का एक छोटा पौधा या झाड़ी है। यह पौधा देखें तो भारत में उन्नीसवीं शताब्दी में लाया गया और इस पौधों को हिंदी में बिलायती बबूल कहते हैं। याद रखिए, इसे हिंदी में बिलायती बबूल कहते हैं। ऐसा माना जाता रहा है कि यह पौधा पर्यावरण के लिए हानिकारक है। विशेषज्ञों का कहना है कि इसकी जड़ें काफ़ी गहराई तक चली जाती है और यह भूजल को बड़े पैमाने पर सोख रहा है, यानी इसका जो जड़ है वो धीरे धीरे अंदर तक चला, बहुत गहराई तक जाता है और भूजल को जो है धीरे धीरे सोखता है। और यह पौधा न केवल मिट्टी से जल शोषण के बल्कि आसपास के क्षेत्र में वायु की नमी को भी खत्म कर देता है। यानी इसको देखें तो वायु की जो नमी होती है उसको भी खत्म कर देता है, जिसे इसके निकट दूसरी पौधा ठीक से पनप नहीं पाता है। यह पौधा जो होता है वायुमंडल में विभिन्न जहरीले पदार्थों का उत्सर्जन करता है। स्पष्ट है कि यह जैव विविधता के लिए एक खतरा बना हुआ है। तो याद रखिएगा कौन से पौधा दोस्तों, प्रोसिफिस जूलीफेरो, जू जूलीफेलोरो। जैसे यूकेलिप्टस को माना गया है दोस्तों कि वो भी प्रकृति के लिए नुकसानदेह है, उसको भी कटाई किया जा रहा है, उसी प्रकार ये भी पौधा है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सिंह पुच्छी वानर अपने प्राकृतिक आवास में पाया जाता है? ऑप्शन ए का रहेगा तमिलनाडु, बी का रहा केरल, सी का रहा कर्नाटक और डी का रहा आंध्र प्रदेश। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। केवल ऑप्शन का रहा एक, दो और तीन, बी का रहा कि केवल दो, सी का रहा कि केवल एक, तीन और चार और डी का रहा एक, दो, तीन, चार।
तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो यह कह रहा है कि सिंह पूछी वानर दक्षिण भारत में स्थित जो है, इसका आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों एक दो और तीन, यानी कि ऑप्शन देखें तो सिंह पूछी बावर कहाँ पाया जाता है? तमिलनाडु में, केरल में और कर्नाटक में पाया जाता है। इसमें कहा है कि सिंह पूछी वानर जो है दक्षिण भारत में स्थित पश्चिमी घाट में पाया जाता है। यानी पश्चिमी घाट अगर एरिया देखें दोस्तों तो ये जो पश्चिमी घाट एरिया है कच्छ के रण से लेकर के आपका तमिलनाडु तक, केरल तमिलनाडु तक, तो ये जो एरिया है यहीं पे पाया जाता है। और यह वानर जो है तमिलनाडु में, केरल में और कर्नाटक राज्यों में पाया जाता है, यानी केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु क्षेत्र में यह पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए कह रहा है, माने ए कह रहा है कि काली गर्दन वाला सारंग यानी कृष्णग्रीव सारंग, दूसरा कह रहा है चीता, तीसरा कह रहा है कि उड़न गिलहरी और चौथा कह रहा है कि हिम तेंदुआ। उपयुक्त में से कौन प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं? ऑप्शन कह रहा है कि एक दो तीन यानी काली गर्दन वाला सारंग, चीता और उड़न गिलहरी। बी ऑप्शन कह रहा है कि एक तीन चार, सी कह रहा है कि दो और चार और डी कह रहा है एक दो तीन चार। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो इसमें कह रहा है कि इसमें कौन कौन से प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, तो यहाँ पर बी हो जाएगा एक तीन और चार, यानी कि काली गर्दन वाला सारंग, उड़न गिलहरी यानी किंद्री और हिम तेंदुआ उपयुक्त जो है ये जो है प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, जबकि चीता के जो है वो प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ बावन में चीता को भारत से विलुप्त घोषित किया गया था। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में किए गए एक सर्वेक्षण में इस बात की पुष्टि हुई है कि हिम तेंदुआ भारत में उपस्थित है, यानी हिम तेंदुआ जो है वो भारत में उपस्थित है। काली गर्दन वाला सारंग जम्मू एवं कश्मीर राज्य का पक्षी है। उड़ने वाली गिलहरी भारत के साथ ही रूस, चीन, जापान और आपका यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका अनेक देशों में पाई जाती है। भारत में उड़न गिलहरी सात प्रजातियां पाई जाती है, तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखिए, जबकि चीता को उन्नीस सौ बावन में जो है विलुप्त घोषित किया गया है। आगे देखते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विलुप्त प्राय घोषित किया गया था चीता का दोस्तों, लेकिन चीता तो अभी भी देखने को मिलता है कि अभी इसके संरक्षण भी चल रही है। लेकिन ये जो चीता की बात हो रही थी ये हो गया दोस्तों कि जो हिमालय प्रदेश उत्तराखंड के क्षेत्र में जो सर्वे किया गया था उसके आधार पर उसको घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए कारक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लवण जल मगर पाया जाता है। दूसरा कारक मालाबार क्षेत्र के पश्चिमी घाटों में सुरुटोर और टैपिर पाए जाते हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है?
तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो ऑप्शन ए जो है केवल एक आ रहा है, बी जो है केवल दो, और सी कह रहा है कि एक और दो दोनों, और डी कह रहा है कि न तो एक और न ही दो। तो यहाँ पर देखें तो सत्य कथन में अगर देखें तो सही कथन में केवल एक आ रहा है। अंडमान और निकोबार तो समूह में देखें तो लवण जल मगर पाया जाता है, तो लवण जल मगर पाया जाता है, मगर समझ रहे हैं दोस्तों। जबकि मालाबार क्षेत्र के पश्चिमी घाटों में तथा सुरु और सुरु और टैगोर पाए जाते हैं, ये गलत है। चलिए व्याख्या देखते हैं। अंडमान एवं निकोबार के समुद्री जीव जंतुओं में dugong, dolphin, whale, salt water crocodile यानी होता है लवण जल मगर, यानी साल्ट वाटर क्रोकोडाइल, यानी जो लवण जल मगर मतलब समझ रहे कि मतलब लवण वाला पानी है, मान लीजिए लवण बहुत ज़्यादा होता है आपको समुद्री जल में तो पता ही होगा, और वहाँ पर भी देखें तो मगर पाया जाता है। मगर मगर समझ रहे हैं दोस्तों, मगरमच्छ वाला मगर की बात हो रही है, कोई दूसरी मगर की बात नहीं हो रही। तो उसको मगर बोलिए या मगरमच्छ बोलिए, क्रोकोडाइल बोलिए, घड़ियाल बोलिए, तो इस तरह से आप इसका नाम दे सकते हैं। जैसे घड़ियाल अलग होता है और ये अलग होता है, लेकिन दोनों लगभग एक ही टाइप दिखता है। यहाँ पर देखें तो समुद्री जो कछुआ हो गया और समुद्री सांप आदि सामान्य रूप से बहुतायत में पाए जाते हैं, जबकि श्रू एवं टैगोर विशाल हिमालय श्रृंखला में पाए जाते हैं, न कि मालाबार क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो याद रखिएगा श्रू और टैपिर जो है ये विशाल जो है हिमालय श्रृंखला में पाए जाते हैं, न कि ये मालाबार क्षेत्र में पाए जाते हैं। मालाबार तट जो है उसमें ये नहीं पाए जाते हैं, ये आपके हिमालय श्रेणियों में पाई जाती है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न कथन पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए कह रहा है कि भारत में रेड पांडा प्राकृतिक रूप से केवल पश्चिमी हिमालय में पाया जाता है। दूसरा कह रहा है कि भारत में स्लो लोरिस उत्तर पूर्व के सघन वनों में रहता है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? ऑप्शन ए कह रहा है कि केवल ए, बी कह रहा है कि केवल दो, और सी कह रहा है कि एक और दो दोनों, और डी कह रहा है कि न तो एक और न ही दो। तो याद रखिएगा दोस्तों कि इसमें अगर देखें तो बी आपका आंसर सही हो जाएगा। बी में कहा है कि भारत में स्लो लोरिस जो है उत्तर पूर्व के सघन वनों में रहता है, यानी उत्तर पूर्व आप लोग समझते हैं, यानी पूर्वोत्तर भारत कह सकते हैं। उस क्षेत्र के जो वन है, यानी कि जो मेघालय का वन हो गया, अरुणाचल प्रदेश, ये सब का जो आपका वन क्षेत्र है आपका, तो इस क्षेत्रों में अगर देखें तो ये पाया जाता है। मणिपुर, नागालैंड वगैरह ये सब एरिया जो है काफ़ी जंगली एरिया है। चलिए व्याख्या देखते हैं। भारत में रेड पांडा प्राकृतिक रूप से उत्तरी पूर्वी भारत के उप हिमालय क्षेत्रों में पाया जाता है। उत्तरी पूर्वी भारत के जो उप हिमालय, दार्जिलिंग वगैरह जो एरिया है सब भी आता है, तो इस क्षेत्र में पाया जाता है। और मुख्य रूप से देखें तो सिक्किम, सिक्किम हो गया, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश राज्यों में। कथन ए जो है आपका गलत है। भारत में स्लो लॉरिस मुख्यतः जो है तो उत्तर पूर्वी राज्यों जैसे कि असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय में पाया जाता है। अतः कथन जो दो है वो सही है। जबकि आपको ध्यान में रखना है दोस्तों स्लो लोरिस जो है ये भी पूर्वोत्तर भारत में पाया जाता है, न कि ये पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में पाया जाता है। पश्चिमी हिमालय समझ रहे हैं दोस्तों आपका ये जम्मू कश्मीर, कश्मीर वगैरह के एरिया में आ जाता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से सही सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन ए का रहा है लुनहरे लंगूर, बी का रहा मरुस्थलीय बिल्ली, ये सब विलुप्त प्राय प्रजाति है, सी कह रहा है कि ब्लॉन्ग गिबन, ये विलुप्त प्राय प्रजाति है, और डी कह रहा है कि एशियाई जंगली कुत्ते असुरक्षित है, माने कि भी विलुप्त प्राय प्रजाति नहीं है लेकिन असुरक्षित है, यानी सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है। तो ये क्वेश्चन में स्टार मार्क्स लगाया हुआ है दोस्तों, इसकी व्याख्या को देखिए, व्याख्या में क्या है उसे क्लियर हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है स्टार मार्क्स है। अब क्या इसको आयोग ने उत्तर दिया उसको भी थोड़ा समझ लीजिए। लिखा है कि I U C N red list की नवीनतम सूची में मरुस्थलीय बिल्ली के नाम से कोई भी जानवर सूचीबद्ध नहीं है, यानी कि जो ऑप्शन बी में था मरुस्थलीय बिल्ली उसके नाम से कोई भी सूचीबद्ध नहीं है, जबकि चीनी मरुस्थलीय बिल्ली यानी होता है चीनीज डिजर्ट जो कैट है सूची में शामिल है, जिसे नाजुक यानी होता है वेलनरेबल श्रेणी में शामिल किया गया है, तथा एशियाई जंगली कुत्ते विलुप्त प्राय श्रेणी में है, यानी एशियाई जो है विलुप्त श्रेणी में रखा गया है जो कुत्ते हैं। इस प्रकार जो बी और डी जो है दोनों सही सम्मिलित हैं, बी और डी। बी में जो था मरुस्थलीय बिल्ली यानी विलुप्त प्राय प्रजाति है, और डी जो है एशियाई जंगली कुत्ते जो असुरक्षित है। सम्मिलित जो दोनों है ये नहीं है, जबकि उत्तर में जो दिया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो है जारी संशोधित कुंजी में इस प्रश्न का मूल्यांकन से बाहर रखा गया है। तो इस प्रश्न को ज़्यादा तजुर्बा न देखते हुए इसको इग्नोर कीजिए। और जो अगला है अब सम्मेलन, रामसर सम्मेलन, इस वीडियो को आगे लेके आएंगे दोस्तों, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जा रहा है। तो इसका पीडीएफ जो बनाएंगे और आप लोग को देंगे, क्वेश्चन फिर कराएंगे प्रैक्टिस। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।